मेरा नाम है Rajat Gupta और आज की business news शुरू करते हैं। तो भाई सबसे पहली न्यूज़ है IKEA furniture की, जो एक स्वीडिश फर्नीचर कंपनी है। इन्होंने आज अपना navi mumbai में एक नया स्टोर ओपन करा है, फर्नीचर का रिटेल स्टोर है। इनका ऑलरेडी एक रिटेल स्टोर है हैदराबाद के अंदर। इन्होंने कहा है कि हम 10,500 करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट इंडिया में करेंगे। इंडिया में हमें पोटेंशियल ऑफ ग्रोथ दिख रहा है क्योंकि इंडिया एक फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी है। साथ ही साथ इन्होंने कहा है कि हम 2021 में भी मुंबई के अंदर अपने दो और छोटे रिटेल स्टोर्स सेटअप करेंगे। हालांकि ये जो इन्होंने आज अपना navi mumbai में इनॉग्रेशन करा है, इस स्टोर का जो साइज है वो काफ़ी बड़ा है। इनके ऑलरेडी ऑनलाइन मार्केटिंग ये करते हैं। ऑनलाइन अगर आप जाओगे तो इनके आप प्रोडक्ट्स खरीद सकते हैं। बेसिकली इनके जो प्रोडक्ट्स हैं वो काफ़ी variety of range of products इनके हैं, जिसमें furniture, home item, home designing items, kitchen designing items, kitchen ware items, तो काफ़ी सारी वाइड रेंज ऑफ आइटम्स इनके प्रोडक्ट्स में इंक्लूडेड है। साथ ही साथ इनका पोटेंशियल ऑफ ग्रोथ है, ये आगे आने वाले समय में इनका जो टारगेट है वो 10 करोड़ लोगों तक ये पहुंचना चाहते हैं इंडिया में। साथ ही साथ आगे ये बैंगलोर और नोएडा में भी अपने सेंटर्स और अपने जो स्टोर्स है वो ओपन करने की सोच रहे हैं। तो भाई इंडिया में काफ़ी सारा पोटेंशियल है ग्रोथ का, और ये आगे आने वाले समय में 6000 लोगों को जॉब्स भी देंगे, जिसमें 50% ये विमेन जॉब्स देंगे। तो इनको अच्छा खासा इंडिया में ग्रोथ के चांसेस दिख रहे हैं। और इंडिया के लिए भी भाई एक अच्छी न्यूज़ है क्योंकि इंडिया में फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आ रही है। कंज्यूमर प्रोडक्ट्स के लिए, कंज्यूमर प्रोडक्ट्स इंडस्ट्री के लिए भी ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। अगली जो न्यूज़ है वो है restaurant इंडस्ट्री की। भाई restaurant इंडस्ट्री में 10 लाख लोगों की रीहायरिंग होने वाली है। कोविड की वजह से देखा था कि restaurant इंडस्ट्री को सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ था और जो सबसे ज़्यादा ले ऑफ हुआ था restaurant इंडस्ट्री के अंदर ही हुआ था। restaurant इंडस्ट्री जो अराउंड 2% कंट्रीब्यूट करती है इंडिया की जीडीपी में, जो अराउंड 7 लाख से ज़्यादा लोगों को एम्प्लॉय करती है, उसमें वापस से रीहायरिंग होने वाली है। डाइन आउट जो एक कंपनी है, बेसिकली डाइन आउट ने अपनी एक रिपोर्ट शेयर करी जिसमें उन्होंने बताया है कि इंडिया में अराउंड 40% यंग पीपल का जो फोकस है वो शिफ्ट हो गया है, वो हेल्दी फूड की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं ज़्यादा, और 90% लोग आगे आने वाले समय में रेस्टोरेंट्स में विजिट ना करने की बजाय वो ज़्यादा प्रेफर कर रहे हैं अपने होम डिलीवरी की तरफ ही। वो ज़्यादा से ज़्यादा होम डिलीवरी ही चाहते हैं एंड ज़्यादा वो विजिट नहीं करना चाहते रेस्टोरेंट्स में जाकर खाना खाना, वो आगे उनकी प्रेफरेंस नहीं रही है, ऐसा देखने को मिला एक सर्वे के अकॉर्डिंग। डाइन आउट बेसिकली एक कंपनी है जो फूड टेबल्स ऑर्गेनाइज करती है। अगर कोई भी अपना प्रीमियम restaurant में जाकर किसी भी restaurant में उसकी चॉइस का जाकर अपनी टेबल्स बुक करना चाहता है तो वहां पर डाइन आउट एक कंपनी है जो कि जो कि एक्साइटिंग ऑफर्स उसको प्रोवाइड करती है with with attractive discounts. So वो फैसिलिटेट करती है between the restaurant and the consumer कि वो आए, कंज्यूमर आए और वो उसको टेबल ऑर्गेनाइज करने में मदद करे, तो वहाँ पर उसको कंसेशन भी मिलता है कुछ बेसिकली फूड प्रोवाइडर से। सो, उन्होंने अपनी एक रिपोर्ट शेयर करी जिसमें उन्होंने कहा है कि आगे आने वाले समय में 90% लोग ज़्यादा से ज़्यादा अपना वक्त ज़्यादा से ज़्यादा घर में ही ऑर्डर डिलीवरी चाहते हैं। तो फ्रेंड्स, जो करंट सिचुएशन है उसमें पैराडिज्म जो शिफ्ट हो रहा है वो ज़्यादा से ज़्यादा ऑनलाइन मार्केटिंग की तरफ, digital marketing की तरफ शिफ्ट हो रहा है, इंटरनेट यूजेस की तरफ ज़्यादा शिफ्ट हो रहा है। बिकॉज कोविड ने वर्क फ्रॉम होम को तो पहले ही कर दिया था, दूसरी जिसकी वजह से लोग अब ज़्यादा से ज़्यादा इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं अपने सभी कामों को निकालने के लिए, तो ऑनलाइन मार्केटिंग और डिजिटल प्लेटफॉर्म की तरफ ज़्यादा लोगों का फोकस शिफ्ट हो रहा है। रिसेंटली गूगल के सीईओ ने भी कहा कि हम वर्क फ्रॉम होम की पॉलिसी को आगे भी कंटिन्यू करेंगे, जिसमें उन्होंने कहा कि तीन दिन ही लोगों को ऑफिस में आना पड़ेगा, बाकी वो अपने घर से काम कर सकते हैं। साथ ही साथ ऑटोमोटिव इंडस्ट्री से भी एक न्यूज़ निकल कर आई कि अब जो डिस्ट्रीब्यूटर्स के साथ कम्युनिकेशन होगा वो भी ऑनलाइन मीडियम के थ्रू ही होगा, यानी कि अब विजिटर्स अब कम से कम विजिट करने की जरूरत पड़ेगी डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर्स के ऊपर। तो जो भी सेटलमेंट होगी, जो भी सेटलमेंट होगी ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर्स और डिस्ट्रीब्यूटर्स के बीच में, वो ज़्यादा से ज़्यादा ये कोशिश करें OEMs और डिस्ट्रीब्यूटर्स की वो ऑनलाइन मीडियम के थ्रू ही हो। तो पैराडिज्म जो है इंडियन इंडस्ट्री का वो सारा शिफ्ट हो रहा है ऑनलाइन digital marketing की तरफ, जिसमें एक्साइटिंग अपॉर्चुनिटीज भी है लोगों के लिए एंटरप्रेन्योरशिप की, जहां पर लोग अपना ऑनलाइन बिजनेस भी कर सकते हैं। बेसिकली इंटरनेट के थ्रू काफ़ी सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, इंटरनेट का फ़ायदा उठा के डिजिटल एंटरप्रेन्योरशिप कर सकते हैं लोग। तो भाई काफ़ी अच्छी चीज़ है, डिजिटलाइजेशन का ज़माना है एंड जो आज के करंट सिनेरियो में जो वर्ल्ड का फोकस है वो सारा का सारा शिफ्ट हो रहा है। लोग करोड़ों करोड़ों के बिजनेसेस सेटअप कर रहे हैं, लोग काफ़ी सारे बिजनेसेस, काफ़ी सारे ऑनलाइन मोड्स फाइंड आउट कर रहे हैं अपने बिजनेस को सेटअप करने के लिए, और अच्छा खासा उनको अर्निंग्स भी हो रही है। अगली जो न्यूज़ है भाई वो है बजट के ऊपर। तो एक economic survey हुआ है जिसमें काफ़ी सारे लोगों ने बड़े सारे सजेशन दिए हैं टैक्स के ऊपर कि भाई वर्क फ्रॉम होम की वजह से एम्प्लॉयर्स ने हमें काफ़ी सारे परक्यूजिट्स प्रोवाइड कर रहे हैं, लाइक फर्नीचर के लिए उन्होंने हमें रिम्बर्समेंट करी है और काफ़ी सारे परक्यूजिट्स, अदर परक्यूजिट्स भी उन्होंने हमें प्रोवाइड कर रहे हैं, जैसे कि वाईफाई इंस्टॉलेशन वगैरह के रिम्बर्समेंट भी उन्होंने हमें दिए हैं। पर ऐसा देखा गया है कि एट प्रेजेंट इनकम टैक्स के अंदर उस सब चीज़ों के ऊपर टैक्स लगता है, means they are not tax free. तो अगर क्योंकि ये कोविड की वजह से वर्क फ्रॉम होम की तरफ पैराडिज्म शिफ्ट हुआ है, जिसकी वजह से online marketing and digital marketing की तरफ भी लोगों का फोकस जा रहा है, तो ये इंडिया के लिए भी एक अच्छी न्यूज़ है एंड इकोनॉमी के लिए भी एक अच्छी न्यूज़ है। तो इनकम टैक्स के अंदर जो वर्क फ्रॉम होम के बेनिफिट्स दिए हैं, जो परक्यूजिट्स दिए हैं एम्प्लॉयर्स ने, उसके ऊपर टैक्स को एग्जेम्प्ट कर देना चाहिए ताकि भाई लोग ज़्यादा से ज़्यादा इसका बेनिफिट उठा सकें एंड जो वर्क फ्रॉम होम की तरफ फोकस शिफ्ट हुआ है उसको भी, उसमें भी थोड़ा सा रिलीफ मिल सके लोगों को। साथ ही साथ काफ़ी काफ़ी सारे एम्प्लॉयर्स इलेक्ट्रिसिटी की बिल्स होते हैं उसके भी रिम्बर्समेंट करते हैं अपने एम्प्लॉयज़ को, क्योंकि ऐसा देखा गया कि वर्क फ्रॉम होम की वजह से काफ़ी सारे लोग एसी वगैरह भी चलते हैं एंड अब सर्दियों का मौसम है तो हीटर भी चलते हैं, जिसकी वजह से इलेक्ट्रिसिटी बिल भी काफ़ी ज़्यादा आता है। तो एक certain extent of amount employers भी रिम्बर्स कर देते हैं एम्प्लॉयज़ को, तो वो भी अभी एज ए परक्यूजिट है and that is taxable at present in income tax. तो अगर उसको भी सरकार टैक्स एग्जेम्प्ट कर देती तो भी काफ़ी बेनिफिशियल होगा एम्प्लॉयज़ के लिए जो घर से काम कर रहे हैं।
एंड ये लोगों का फोकस भी शिफ्ट करेगा digital marketing की तरफ, डिजिटलाइजेशन की तरफ। और साथ ही साथ ये सजेशन आए हैं कि ये जो टैक्स एग्जम्पशन है ये अगले साल से नहीं बल्कि इसी साल यानी कि रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से दे देनी चाहिए फाइनेंशियल ईयर 2020-21 से ही। और कुछ टैक्स सजेशन सामने आए हैं जिसमें एक सबसे बड़ा टैक्स सजेशन ये है कि गवर्नमेंट ने अभी नवंबर में एक प्रोविजन निकाला था प्रॉपर्टी टैक्स के ऊपर, जिसमें उन्होंने कहा था कि अगर जो प्रॉपर्टी कोई भी परचेज कर रहा है उसमें अगर सर्कल रेट और एक्चुअल सेल कंसिडरेशन के बीच में जो डिफरेंस है वो 20% तक का है, तो उसमें उन्होंने कहा था कि जो एक्चुअल सेल कंसिडरेशन है इनकम टैक्स के पर्पज से भी हम उसी को कल से उसको सेल कंसिडरेशन कंसीडर कर लेंगे। पर ये जो लिमिट है ये सिर्फ 2 करोड़ रुपए तक की है, यानी कि अगर 2 करोड़ रुपए की ट्रांजैक्शन हुई है वहां तक ये प्रोविजन एप्लीकेबल। तो अब ऐसे सजेशन लोगों ने दिए हैं कि ये जो 2 करोड़ की लिमिट है ये सफिशिएंट इनफ नहीं है, क्योंकि अर्बन एरियाज में हमने देखा कि प्रॉपर्टीज के रेट काफी हाई है, तो इस तो इस 2 करोड़ की लिमिट को डबल करके 4 करोड़ कर देना चाहिए। अगली न्यूज है वो है सोशल नेटवर्किंग के ऊपर। तो भाई इंडिया एक नई सोशल नेटवर्किंग साइट लॉन्च कर रहा है 2021 से, जिसका नाम है forepose. बेसिकली इसमें सिर्फ कनेक्ट ही नहीं कर सकेंगे लोग आपस में एक दूसरे को, बल्कि इसमें बिजनेस अपॉर्चुनिटीज भी मिलेंगी इन द फैशन इंडस्ट्री लोगों को। तो काफ़ी अच्छी चीज़ है ये, लोग इसमें अपने बिजनेस को एक्सप्लोर कर सकते हैं, कनेक्ट भी कर सकते हैं और साथ ही साथ में सेफ्टी प्रिकॉशंस भी लिए गए हैं। इसका मतलब इसके अंदर कोई भी पोस्ट होगा या कोई भी चैट वगैरह होगी उसका आप स्क्रीनशॉट नहीं ले सकते किसी भी चीज़ के ऊपर, कोई भी स्क्रीनशॉट इसमें नहीं आपको अलाउ किया जाएगा लेने के लिए। आप इसमें अपनी फोटोज़ वगैरह भी शेयर कर सकते हैं, जैसे आप एट प्रेजेंट फेसबुक या व्हाट्सअप में करते हैं। तो बेसिकली ये एक सोशल नेटवर्किंग साइट होगी जिसमें लोग कनेक्ट कर सकेंगे आपस में और इसमें बिजनेस अपॉर्चुनिटीज भी मिलेंगी लोगों को फैशन इंडस्ट्री के ऊपर। तो भाई अगली न्यूज़ है ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री से। Union minister of road transport and highways जो कि नितिन गडकरी जी हैं, उन्होंने कहा है कि अगले 2 साल के अंदर जो टूल प्लाजाज हैं उन सबको वाइप आउट कर दिया जाएगा, रिमूव करने की प्लानिंग है गवर्नमेंट की। इंडियन गवर्नमेंट ने रशियन गवर्नमेंट के साथ मिलकर ये प्लानिंग की है कि आगे आने वाले समय में टूल प्लाजाज खत्म कर दिए जाएंगे और जो टूल डिडक्शन होगा वो जीपीएस के थ्रू होगा, यानी कि जीपीएस के थ्रू आपके बैंक अकाउंट अटैच होंगे और उस बैंक अकाउंट से ही आपका टूल की डिडक्शन हो जाएगी। अब ये भी उन्होंने कहा है कि जो नए व्हीकल्स इमर्जिंग मार्केट में आ रहे हैं उसमें तो ऑलरेडी जीपीएस की सुविधा अवेलेबल है, पर गवर्नमेंट एक प्लान फाइंड आउट कर रही है कि जो ओल्ड व्हीकल्स अभी भी एग्जिस्टिंग है मार्केट के अंदर उसमें किसी तरह से जीपीएस सिस्टम को अनेबल इंप्लीमेंट या इंस्टॉल कर दिया जाए ताकि उनके बैंक अकाउंट भी जीपीएस सिस्टम से अनेबल हो सके और उसमें जो टूल चार्जेस है वो ऑटोमेटिकली डिडक्ट हो जाए। जो जीपीएस सिस्टम है वो लोकेशन को ट्रैक करता रहेगा, जो भी गाड़ी या व्हीकल कहीं भी जाएगा तो उसके अकॉर्डिंगली उसके टूल चार्जेस डिडक्ट हो जाएंगे। अगली जो न्यूज है वो एविएशन से रिलेटेड। बेसिकली स्पाइस जेट ने जो निकाला था अपना seaplane, उसका वो वापस से रिज्यूम कर रहा है ऑपरेशन। बेसिकली प्रधानमंत्री मोदी जी ने थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को इसका इनॉग्रेशन करा था, पर भाई ये देखा गया कि इसकी मेंटेनेंस की वजह से मेंटेनेंस इशू थे इसमें काफ़ी, इसलिए इसका ऑपरेशन ज़्यादा टाइम तक चल नहीं पाए।
तो इसलिए अब वे मेंटेनेंस के जो इशू थे वो रिजोल्व कर दिए गए हैं स्पाइस जेट ने। इसलिए अब 27 दिसंबर से इसका ऑपरेशन जो है वापस से रिज्यूम हो रहे हैं और इसकी बुकिंग स्टार्ट हो जाएगी 20 दिसंबर से। बेसिकली दिन में दो फ्लाइट चलेंगी Ahmedabad and Statue of Unity के बीच, तो आप अपनी बुकिंग 20 दिसंबर से कर सकते हैं अगर आप उसमें ट्रैवल करने की सोच रहे हैं तो। अगली जो news है वो मीडिया एंड एंटरटेनमेंट सेक्टर से। बेसिकली एमआईबी जो ministry of information and broadcasting है, उन्होंने कहा है कि हम एक रेगुलेटरी ड्राफ्ट रेगुलेटरी पॉलिसी लेकर आ रहे हैं मीडिया एंड एंटरटेनमेंट के ऊपर, जो कि ब्रॉडकास्टिंग के ऊपर होगी बेसिकली। तो ये रेगुलेशन काफ़ी ज़रूरी है बिकॉज कोई भी अगर ग्रोइंग इकोनॉमी है तो उसमें हर सेक्टर के लिए एक रेगुलेशन होना चाहिए, रेगुलेटरी पॉलिसी होनी चाहिए ताकि लोग उसको फॉलो करें एंड उसके दायरे से बाहर ना जा सकें। Basically media and entertainment sector एक काफ़ी एक फास्टेस्ट ग्रोइंग सेक्टर है इकोनॉमी का। तो अगर ये ग्रोइंग सेक्टर है और इनके लिए एक रेगुलेटरी पॉलिसी होनी चाहिए जिसमें basically media and entertainment sector में भी देखा जाता है कि काफ़ी सारी फेक न्यूज़ आ जाती है एंड काफ़ी सारे ऐसे कंटेंट होते हैं जो कि बच्चों के लिए सही नहीं होते। तो उसके लिए एक उस, तो रेगुलेटरी जो पॉलिसी आएगी वो भी वो इन सब चीज़ों को भी प्रिवेंट करेगी कि कोई भी ऐसा कंटेंट है जो कि अनसुटेबल है for certain class of people, तो उसको प्रिवेंट करेगी वो रेगुलेटरी पॉलिसी, उन लोगों को वो कंटेंट विजिबल ना हो सके। तो ये पॉलिसी आने वाली है कुछ ही समय में, ड्राफ्ट पॉलिसी लेकर के आने वाली है एमआईबी। साथ ही एमआईबी ने ये भी कहा है कि जो ब्रॉडकास्टिंग सेक्टर है उसको भी एक इंफ्रास्ट्रक्चर के रूप में देखा जाना चाहिए। तो उन्होंने अपने सजेशन दिए हैं इंडियन गवर्नमेंट को, बेसिकली मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस को, तो वो वहाँ पर उनको कन्विंस करेगी कि इसको भी एक इंफ्रास्ट्रक्चर की तरह देखा जाए ताकि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट जब सरकार करती है, अपना स्पेंडिंग करती है, तो उसके लिए भी अलग से एक बजट हो सके एंड इसको भी एक इंफ्रास्ट्रक्चर का रूप भी दिया जा सके। तो फ्रेंड्स ये थी आज की बिजनेस अपडेट्स। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप लाइक कर सकते हैं, Share कर सकते हैं, चैनल को Subscribe कर सकते हैं ताकि इसी तरह की आपको business news daily मिलती रहे हमारे इस चैनल पर।